लेकिन ऐसा नहीं है कि अंजलि अकेली ठगी का काम को अंजाम देती थी। इसके साथ एक पूरे गिरोह जुड़ा हुआ था जो कथित तौर पर इसके माता पिता और रिश्तेदार बनते थे और अब ये पूरी गैंग पुलिस के हत्थे चढ़ गई है। पुलिस ने जो जानकारी दी है उसके अनुसार राजगढ़ के एक युवक से शादी करने के बाद अंजलि पनवाड़ी आई और सोने चांदी के आभूषण लेकर फरार हो गई। जब थाने में रिपोर्ट हुई तो इसकी तीसरी शादी होने से पहले ही सुनेरा पुलिस ने इंदौर की पूरी गैंग को दबोच लिया। पनवाड़ी से भागने के बाद 31 मई को कुंभराज से एक युवक को भी ठगी का निशाना बनाया गया था। पुलिस ने कहा कि गैंग में चार पांच सदस्य हैं जो अंजलि नामक युवती को दुल्हन बनाकर अलग अलग शहरों में अभी तक चार पांच शादियां कर चुके हैं। हर बार परिजनों के यहाँ जाने का बोलकर भाग जाती है। ब्यावरा जिला राजगढ़ निवासी प्रवीण शर्मा से 17 मई को इंदौर में आयोजित सम्मेलन में शादी के बाद पति के जीजा कमल के घर पर पनवाड़ी पहुंची और यहां आए हुए महिला और पुरुष के साथ मौका देखकर भाग गई। उल्लेखनीय है कि इन दिनों मालवा क्षेत्र में लुटेरी दुल्हन का आतंक मचा हुआ है और लुटेरी दुल्हन पर तो पहले से एक फिल्में बन चुकी हैं और आजकल दुल्हनों के लिए भटक रहे लोगों को ये गिरोह फंसा लेता है और उसके बाद उनकी संपत्ति लूटकर दुल्हन भाग जाती है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.